बयानबाजी में मशहूर मध्य प्रदेश के गृह मंत्री narottam mishra अब बैकफुट पर आ गए हैं। कहा जा रहा है कि उन्होंने फिल्मी बयानबाजी से तौबा कर लिया है। हृदय परिवर्तन प्रधानमंत्री modi की कड़ी टिप्पणी के बाद हुआ है। खबरों के मुताबिक शाहरुख खान की फिल्म pathaan पर जारी विवाद के बीच बयानबाजी करने पर narottam mishra को bjp की राष्ट्रीय कार्यकारिणी बैठक में pm modi की नाराजगी झेलनी पड़ी। भोपाल में गृह मंत्री मिश्रा ने कहा कि प्रधानमंत्री का हर शब्द, हर बात सिरोधार्य है। pm modi ने राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में प्रेरणादायी उद्बोधन किया। कार्यकर्ता ऊर्जा और प्रेरणा लेकर आए हैं। बता दें कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में pm modi ने मंगलवार को कहा कि एक नेता हैं जो फिल्मों पर बयान देते रहते हैं, उनके बयान टीवी पर चलते रहते हैं, उन्हें लगता है कि वे नेता बन रहे हैं। पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी उन्हें फोन किया, लेकिन वे मानते नहीं हैं। क्या जरूरत है हर फिल्म पर बयान देने की? प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की नसीहत को शाहरुख खान की फिल्म pathaan पर की जा रही बयानबाजी से जोड़कर देखा जा रहा है। bjp नेताओं की तरफ से फिल्म को बाइकाट करने की धमकी दी जा रही है। हालांकि pm modi ने भाषण के दौरान किसी फिल्म या किसी नेता का नाम नहीं लिया। हाल ही में गृह मंत्री narottam mishra ने शाहरुख खान की आने वाली फिल्म pathaan पर बयान दिए थे। bjp नेताओं ने एक गाने में एक्ट्रेस दीपिका पादुकोण के भगवा कपड़े पर आपत्ति जताई थी। गृह मंत्री narottam mishra बेशरम रंग गाने में दीपिका पादुकोण के कॉस्ट्यूम पर भड़क गए थे। उन्होंने कहा था कि फिल्म में कुछ आपत्तिजनक दृश्य हैं। उन्होंने pathaan को मध्य प्रदेश में प्रतिबंधित करने की धमकी भी दी थी। narottam mishra के ताज़ा बयान से लगता है कि फिल्मों पर bjp नेता और मंत्री सीधा प्रतिक्रिया देने से बचेंगे। वैसे मंत्री जी के बदले सुर पर आपकी क्या राय है, कमेंट करके जरूर बताएं।